हेलो एवरीवन, मैं MD Yadav और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point. आज की इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा 10 की प्रश्नावली 3.2 का प्रश्न 3 का चौथा number question, fourth number question. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। मतलब एक नियत भाड़े के अतिरिक्त, मतलब एक फिक्स किराया तो उससे लिया जाएगा, प्लस आगे जितने किलोमीटर हम जाएंगे उसका किराया हमारा अलग से लगेगा। 10 किलोमीटर की दूरी के लिए उसने 105 रुपये तथा 15 किलोमीटर के लिए भाड़ा 155 है। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है? एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा, ये भी हमको निकालना है। सबसे पहले तो हम निकालेंगे कि एक फिक्स भाड़ा कितना है, जो नियत भाड़ा है वो कितना है। फिर उसके लिए बाद में निकालेंगे कि प्रति किलोमीटर भाड़ा कितना लगा, और फिर हम निकालेंगे 25 किलोमीटर के लिए एक व्यक्ति को कितना भाड़ा देना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला माना नियत भाड़ा x रुपए है, कितना है, x रुपए है, और प्रति किलोमीटर जो भाड़ा है, प्रति किलोमीटर का भाड़ा जो है वो है y rupees. नियत भाड़ा तो क्या है, x है, और प्रति किलोमीटर जो भाड़ा है वो कितना हो गया, y हो गया। आप क्या करेंगे इसमें, आप क्योंकि प्रश्नानुसार लेना होगा हमको, तो प्रश्नानुसार हमारे पास जो है क्वेश्चंस में वो कि 10 किलोमीटर दूरी तय की, तो नियत तो लगेगा x plus 10 kilometre तो 10 और y, कितना पैसा लगा 105। तो ये पहला समीकरण बन गया हमारा। दूसरा हम लेंगे कि x लेना ही है क्योंकि नियत भाड़ा है ये, और फिर 15 किलोमीटर चले तो 15 y बराबर 155, और ये हो गया समीकरण 2। X plus 10y बराबर 105 और x plus 15y बराबर 155, ये सेकंड समीकरण हमारा हो गया। अब हमें, क्योंकि हम ये क्वेश्चन जो है प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व कर रहे हैं, तो हमें इसमें आगे क्या करेंगे, प्रतिस्थापन विधि से ही हमको प्रश्न सॉल्व करना है। समीकरण 1 लेना है हमको, समीकरण 1 से x plus 10y बराबर 105, तो प्लस में 10 है तो किसमें हो जाएगा, माइनस में 10 हो जाएगा। 105 10y किसमें, प्लस में तो इधर आके किसमें हो जाएगा, माइनस में 10y।
तो x बराबर 105 ये हो गया हमारा। इसको हम बनाएंगे थर्ड समीकरण। ये कौन सा बन गया हमारा थर्ड समीकरण, x बराबर 105 माइनस 10y हमारा थर्ड समीकरण बना है। आगे जो थर्ड समीकरण मतलब जो x की वैल्यू हमने निकाली है वो हमें रखना है सेकंड समीकरण में। तो x का मान समीकरण 2 में रखने पर, x का मान समीकरण 2 में रखने पर, समीकरण 2 जो हमारे पास है वो है x plus 15y बराबर 155 है। x की जगह हमें लिखना है 105 माइनस 10y, तो 105 माइनस 10y, इधर हमारे पास प्लस में 15y है ऑलरेडी और 155। आगे क्योंकि प्लस, ये प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो 15 में से 10 गया तो प्लस के 5y बचेंगे क्योंकि 15 बड़ी संख्या है। अब 155 है इधर हमारे पास, ये 105 प्लस में है तो ये किस में आ जाएंगे, माइनस में 105 आ जाएंगे। तो y बराबर 155 माइनस 105 तो कितना हो जाएगा 50, कितना हो जाएगा 50। तो y बराबर कितना आया हमारे पास, 50 आया। 155 में से 105, 155 में से 105 माइनस किया 50। अब इधर 5 जो है ना इसका भाग देंगे हम, तो 5 एकम 5, 0 ऐसा कैसा लग जाएगा। तो y बराबर कितना आया 10। अब y की जो वैल्यू है वो हम रखेंगे समीकरण 3 में। y की वैल्यू हमें क्या रखनी है समीकरण 3 में। प्रति किलोमीटर का जो भाड़ा है हमारा वो आ गया 10, तो हम यहीं कर लेते हैं इसको। Y का मान समीकरण 3 में रखना है, समीकरण 3 में रखने पर अब समीकरण 3 है हमारा x बराबर 105 माइनस 10 और y, और y का मान हमारे पास था 10, तो 105 माइनस 10 को 10 से किया तो कितना आया 100 आया, और 105 में से 100 माइनस किया तो कितना आया 5, कितना आ गया 5। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा 5 और 10। तो जो नियत भाड़ा जो हमारे पास है वो तो है 5 रुपये, नियत भाड़ा कितना है 5 रुपये, और प्रति किलोमीटर का जो भाड़ा है वो कितना है 10 रुपये।